आप सभी को जय मसीखी दबाइबल पुष्ण में आपका स्वागत है हमारा आज का वचन है लेव्य व्यवस्था की पुस्तक सत्रहवा अथ्याए फिर यहुआ ने मुसा से कहा हारुन और उसकी पुत्रों से और सब इस्राइलियों से कहे कि यहुआ ने यहा आग्या दी है इस्राइल के घराने में से कोई मनुश्य हो जो बैल या भेड के बच्चे या बक्री को चाहे चावनी में चाहे चावनी से बाहर घात करके मिलाप व यहुआ के निवास के सामने यहुआ को चढ़ाने के निमित न ले जाए तो उस मनुश्य को लभू बहाने का दोश लगेगा और वह मनुश्य जो लभू बहाने वाला थहरेगा वह अपने लोगों के बीद से नश्ट किया जाए इस विधी का यहा कारण है कि इस्राइली अपने बलिदान जिनको वे खुले मैदान में वद्ध करते हैं वे उन्हें मिलाप वाले तंबू के द्वार पर याजक के पास यहुआ के लिए ले जाकर उसी के लिए मेल बली करके बलिदान किया करें और याजक लहु को मिलाप वाले तंबू के द्वार पर यहुआ की वेदी के उपर छिड़के और चर्बी को उसके सुखदायक सुगत के लिए जलाए वे जो बकरों के पूजक होकर वेपिचार करते हैं वे फिर अपने बली पशों को उनके लिए बलीदान न करें तुम्हारे पीड़ियों के लिए यह सदा की विधी होगी तु उनसे कहे कि इसराइल के घराने के लोगों में से या उनके बीच रहने वाले परदेशियों में से कोई मनुश्य क्यों न हूँ जो होंबली या मेलबली चढ़ाए और उसको मिलाब वाले तंबुक के दौर पर यहुआ के लिए चढ़ाने को न ले आए वह मनुश्य अपने लोगों में से नश्ट किया जाए फिर इसराइल के घराने के लोगों में से या उनके बीच रहने वाले परदेशियों में से कोई मनुश्य क्यों न हूँ जो किसी प्रकार का लहू खाए मैं उस लहू खाने वाले के विमुख होकर उसको उसके लोगों के बीच में से नश्ट कर डालूंगा क्योंकि शरीर का प्राण लहू में रहता है और उसको मैंने तुम लोगों को वेदी पर चढ़ानी के लिए दिया है कि तुम्हारे प्राणों के लिए प्रायश्चित किया जाए क्योंकि प्राण के कारण लहू ही से प्रायश्चित होता है इस कारण में इस्राइलियों से कहता हूँ कि तुम में से कोई प्राणी लहू न खाए और जो परदेशी तुम्हारे बीच रहता हो वह भी लहू कभी न खाए इस्राइलियों में से या उनके बीच रहने वाले परदेशियों में से कोई मनुश्य क्यों न हूँ जो अहेर करके खाने की योगी पशु या पक्शी को पकड़े वह उसकी लहू को उंडेल कर धूली से ढाब दे क्योंकि शरीर का प्राण जो है वह उसका लहू ही है जो उसके प्राण के साथ एक है इसलिए मैं इस्राइलियों से कहता हूँ कि किसी प्रकार के प्राणी के लहू को तुम न खाना क्योंकि सब प्राणियों का प्राण उनका लहू ही है जो कोई उसको खाए वह नश्ट किया जाएगा और चाहे वह देशी हो या परदेशी हो जो कोई किसी लोथ या फाड़े हुए बशुर का मास खाए वह अपने वस्तरों को धोकर जल से स्नान करे और सांच तक अशुध रहे तब वह शुध होगा परदो यदि वह उनको न धोए और न स्नान करे तो उसको अपने अधर्म का भार स्वयम उठाना पड़ेगा